पाँच महीने और बाकी हैं और यहाँ पे पात्रता परीक्षा होगा शुरू में, उसके बाद थर्ड ग्रेड का पेपर होगा, ठीक है। लेकिन दोनों का सिलेबस क्या रहेगा, जो पात्रता परीक्षा होगा उसके बाद एक और पेपर होगा और पात्रता प्रमाण पत्र जब मिलेगा तो उसका नंबर दोस्तों उसमें जुटेगा कि नहीं जुटेगा, और भी तीन चार सवाल है जो लोग जानना चाह रहे थे, सबको समझेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे छियालीस हज़ार पाँच सौ पे होने वाला है, ये बासठ हज़ार कहा जाता है, लेकिन पंद्रह हज़ार पाँच सौ पे चल रहा है और लेवल टू रद्द हो चुका है, इसीलिए इसमें ऐड कर दिया गया है। तो अभी छियालीस हज़ार पाँच सौ पे आपका होने वाला है। एग्जाम कब होगा? तेईस और चौबीस जुलाई को, ठीक है। तो दूसरा पेपर कब होगा ये भी यहाँ पे समझेंगे। यहाँ पे सबको पता होगा दोस्तों कि लेवल वन में एक से पाँच तक के बच्चों को पढ़ाने के लिए आपका यह पात्रता परीक्षा होता है और लेवल टू का होता है छः से आठ तक के बच्चों को पढ़ाने के लिए। लेकिन पढ़ाएंगे कैसे, जब तक इसमें सिलेबस नहीं जानेंगे, जब तक हम लोग पढ़ाई नहीं करेंगे तब तक कैसे पता चलेगा। तो देखिए इसमें होता क्या है कि पाँच होते हैं, ठीक है, पाँच सब्जेक्ट होते हैं इसमें से और टोटल मिलाकर के तीस तीस नंबर का होता है। ये जो पात्रता प्रमाण पत्र होता है उसका हम बात कर रहे हैं, उसका पेपर जो होगा, और ये आजीवन हो जाएगा दोस्तों। जो पात्रता प्रमाण पत्र आपको मिल जाएगा उसके बाद कभी भी होगा ना आपको थर्ड, थर्ड ग्रेड का पेपर, तो आप उसके लिए एलिजिबल रहेंगे। सारी बातें समझेंगे, जो अपीयरिंग वाले हैं वो भर सकते हैं कि नहीं भर सकते हैं, और लेवल टू वालों का फॉर्म रद्द होगा कि क्या होगा, फिर से फॉर्म अप्लाई करना पड़ेगा, क्या करना पड़ेगा। यहाँ पे देखिए पांच पेपर जो होगा, तो पहला आपका शिक्षा बाल विकास होता है, सीडीपी जो होता है, ठीक है, सीडीपी यानी कि आप कह सकते हैं चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागोजी होता है, तो बाल विकास शिक्षा शास्त्र, इसमें से आपको तीस नंबर का रहेगा। दूसरा लैंग्वेज वन होता है, ये Reet Level 1 की हम बात कर रहे हैं, ठीक है, लेवल वन की बात करें, शिक्षक पात्रता परीक्षा के लिए जो एग्जाम होगा उसका ये सब्जेक्ट है, ठीक, यही आपका सिलेबस रहने वाला है। तो एक ठो हो गया आपका बाल विकास सीडीपी, ठीक है, बाल विकास शिक्षा शास्त्र, इसमें से तीस नंबर का सवाल पूछेगा। दूसरा लैंग्वेज वन रहता है, तो लैंग्वेज वन में आप क्या कर सकते हैं, हिंदी, संस्कृत, इंग्लिश, उर्दू, आप पंजाबी कोई भी एक ले सकते हैं। हिंदी इसमें अगर मान लीजिए आपने ले लिया तो लैंग्वेज टू में कुछ डिफरेंट हो गया, इसमें उसमें भी यही रहेगा हिंदी, संस्कृत, इंग्लिश, तो या आपने हिंदी ले लिया तो दूसरे में कोई अलग आप लैंग्वेज लेते हैं। और तीसरा क्या हो गया आपका मैथमेटिक्स, ठीक है, ये आपका रहने वाला है मैथमेटिक्स। ये कितने नंबर का रहेगा भाई, तो ये रहेगा टोटल आपका तीस नंबर का, ठीक है। और अगला रहेगा इन्वायरमेंटल स्टडी यानी आपका ई वी एस, तो ई वी एस में आपका तीस नंबर का रहेगा, टोटल मिलाकर के डेढ़ सौ नंबर का दोस्तों ये होने वाला है। दोनों समझेंगे दोनों के बारे में। यहाँ पे देखिए ये एग्जाम राजस्थान शिक्षक पात्रता परीक्षा इसको कहा जाता है, जो कि राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड बी एस ई आर यानी कि अजमेर के द्वारा ये लिया जाएगा। बहुत लोगों के मन में ये सवाल था कि इसमें निगेटिव मार्किंग रहेगी कि क्या रहेगी। तो दोस्तों जो ये पात्रता परीक्षा होगा ना, इसमें निगेटिव मार्किंग नहीं होता है, ठीक। निगेटिव मार्किंग आपको जो दूसरा पेपर होगा उसमें होगा कि नहीं ये हम समझेंगे, लेकिन इसमें नहीं होगा, ठीक है। तो ये आप जान गए, इसमें ना तीस तीस नंबर का रहेगा, पाँच पेपर डेढ़ सौ नंबर का रहेगा, ठीक है। तो ये आपका चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागोजी रहेगा, यानी कि सीडीपी, बाल विकास शिक्षा शास्त्र, इसमें से तीस number, language one, language two, mathematics और इन्वायरमेंटल स्टडी। अब यहाँ पे ये हो गया। अब देखिए राजस्थान जी के ईवीएस सेक्शन में क्या होता है कि जो इन्वायरमेंटल स्टडी है उसमें से उसमें आपको राजस्थान जी के भी थोड़ा इंक्लूड कर देगा। अब यहाँ पे देखिए लेवल टू की बात करते हैं हम। लेवल टू की अगर बात करें यहाँ पे सिलेबस के बारे में दोस्तों, तो इसमें भी सेम रहेगा, चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागोजी। ये हम राजस्थान शिक्षक पात्रता परीक्षा की बात करें, जो पात्रता होगा उसका ये सिलेबस उसका है। तो चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागोजी से तीस आपका 2011 के आधार पर हम बता रहे हैं दोस्तों ये आपको, क्योंकि उसी के आधार पे सुना जा रहा है कि आपको ये एग्जाम का पात्रता परीक्षा होने वाला है। तो आपको ये होने वाला है, इसमें चाइल्ड डेवलपमेंट पेडागोजी से तीस नंबर का सवाल रहेगा। लैंग्वेज वन और लैंग्वेज टू ये दो रहेंगे। तो लैंग्वेज वन में आपको हिंदी या संस्कृत या इंग्लिश, उर्दू, पंजाबी, सिंधी जो भी लेना है। दूसरे में कुछ डिफरेंट आपका एक लैंग्वेज और लेना है, दोनों लैंग्वेज तीस तीस नंबर का आपका रहने वाला है। उसके बाद मैथ, अब देखिए यहाँ पे मैथ एंड साइंस जो होगा वो मैथ और साइंस टीचर के लिए, ठीक है। मैथ एंड साइंस जो होगा वो मैथ और साइंस टीचर के लिए रहेगा, ये साठ नंबर का रहेगा। या या हम कह रहे हैं ना, या तो ये आपको आर्ट बैकग्राउंड से जो है आर्ट के लिए वो सोशल स्टडी लेंगे, सोशल स्टडी रहेगा तो वो साठ नंबर का रहेगा, ठीक है। तो आप इन्वायरमेंटल स्टडी का स्थान पे सोशल स्टडी या मैथ या साइंस कोई भी एक रख सकते हैं, वो साठ नंबर का रहेगा। इस बात को चाहे तो पीछे करके आप देख सकते हैं बढ़िया से समझने के लिए, ये साठ नंबर करने वाला है। तो यहाँ पे टोटल कितना हो गया, साठ, तीस, नब्बे, तीन, एक सौ बीस और एक सौ पचास नंबर का ये भी पूरा रहने वाला है। एक सौ पचास नंबर में चाइल्ड डेवलपमेंट यानी कि सी डी पी हो गया, एक लैंग्वेज वन हो गया है ना, एक लैंग्वेज टू हो गया और एक हो गया आपका यहाँ पे मैथ और साइंस जो कि मैथ साइंस के टीचर के लिए, और दूसरा आपका सोशल स्टडी जो आर्ट बैकग्राउंड से है या फिर एनवायरमेंटल स्टडी के स्थान पे सोशल स्टडी भी हो सकता है। अब यहाँ पे नोट करने वाली बात दोस्तों ये है कि यहाँ पे चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागोजी जो है सीडीपी है वो लैंग्वेज वन और लैंग्वेज टू दोनों में रहेगा। अब देखिए यहाँ पे पात्रता परीक्षा आपका तेईस या चौबीस जुलाई को होगा, लेकिन अब तेईस और चौबीस जुलाई को ये पात्रता परीक्षा अगर पास कर जाते हैं, हैं क्योंकि मिनिमम आपका 55 परसेंट या 60 परसेंट आपका जो बनाया गया है उतना आ जाता है दोस्तों, तो ये आपका काम हो गया एक। इसके बाद फिर एक और एग्ज़ाम होगा, एक और एग्ज़ाम होगा ना, क्योंकि इस पर तो होगा नहीं, पहले होता था। अब यहाँ पे नियम लगा दिया गया कि एक और जो होगा वो थर्ड ग्रेड का पेपर होगा। तो जो थर्ड ग्रेड का पेपर होगा उसमें आपका जो लेवल वन रहेगा उसका क्या सिलेबस रहने वाला है उसको थोड़ा सा समझ लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए राजस्थान का जीके तो मैंडेटरी है इसमें, राजस्थान सामान्य ज्ञान, इसमें क्या होगा दोस्तों, टोटल आपका 140 सवाल रहेंगे, ठीक है, टोटल 140 सवाल रहेंगे और कुल अंक रहेगा 200।
जो आपका Reet 3rd Grade का पेपर होगा वो टोटल मिलाकर के 140 सवाल रहेंगे, जो कि 200 नंबर का रहेगा, ठीक। 200 नंबर का रहेगा, 2 घंटे का आपका समय मिलेगा। अब इसमें, इसमें क्या होगा कि सिलेबस क्या रहने वाला है, सिलेबस थोड़ा सा समझ लेते हैं। इसमें राजस्थान सामान्य ज्ञान और करंट अफेयर, मतलब राजस्थान से संबंधित जो भी ज्ञान है, जो भी कहाँ क्या कैसे हुआ ऐतिहासिक चीज़ें, और करंट अफेयर मिला करके आपको 30 सवाल रहेंगे, जो कि 60 नंबर का रहेगा, ठीक है। ये 60 नंबर का 30 सवाल। अगला रहेगा आपका दूसरा नंबर पे जो रहेगा आपका सब्जेक्ट, वो रहेगा राजस्थान का इतिहास। एक तो राजस्थान का सामान्य ज्ञान हो गया, दूसरा हो गया राजस्थान का इतिहास, प्लस वहाँ का जो कल्चर वगैरह होता है ना, कला संस्कृति ये सब चीज़ें, और भूगोल रहेगा उसमें कुछ, वो 30 सवाल मिला करके रहेगा, वो कितना हो जाएगा, 60 नंबर का रहेगा। अगला क्या रहेगा, साइकोलॉजी। साइकोलॉजी तो पढ़ना है आपको, साइकोलॉजी से आपको कितने सवाल रहेंगे, तो 7 सवाल टोटल रहेंगे, ठीक है। अब एक तो हो गया आपका, अ, स्कूल का सब्जेक्ट, ठीक है, विद्यालय का जो विषय होता है वो हो गया, यानी कि वो रहेगा आपका हिंदी, इंग्लिश या सोशल साइंस, मैथ, सामाजिक विज्ञान, सामान्य विज्ञान, ठीक है। इसमें से आपका 35 सवाल रहेगा। और एक रहेगा आपको शिक्षण पे, जो एजुकेशनल पेडागोजी कहा जाता है, वो हिंदी, अंग्रेजी, सामान्य विज्ञान, गणित, सामाजिक अध्ययन, ये मिला करके आपको 38 प्रश्न कुल आपको इसमें रहेंगे। तो टोटल अगर आप काउंट कीजिएगा इस तरह से करके तो 140 आपको यहाँ पे सवाल पड़ जाएंगे। इसमें देखिए, इसमें निगेटिव मार्किंग की अगर बात की जाए तो इसमें निगेटिव तो भाई रहेगी, क्योंकि इसी पे आपका बनेगा, आप टीचर बनेंगे तो इसी के आधार पे बनेंगे ना, वो तो पात्रता प्रमाण पत्र है, इसलिए वन इसमें क्या किया गया कि वन बाई थ्री किया गया है आपको, अ, निगेटिव मार्किंग। लेवल 2 की अगर बात की जाए दोस्तों तो इसमें भी आपका जो 3rd Grade का पेपर होने वाला है, जो पात्रता प्रमाण पत्र लेने के बाद आपको दिया जाएगा। अभी देखिए इसमें समझेंगे कि रीट का नंबर जुटेगा कि नहीं, तो उसमें पात्रता प्रमाण पत्र लेने के बाद जो 3rd Grade का पेपर होगा उसमें आपका क्या होगा सब्जेक्ट, उसमें रहेगा पहला आपका राजस्थान जी के, ठीक है, और उसमें करंट अफेयर रहेगा, ये आपका 20 नंबर का रहेगा, ठीक है। अगला रहेगा आपका यहाँ पे राजस्थान का हिस्ट्री रहेगा, कल्चर, ज्योग्राफी, यही हमने बताया था, जैसे इसमें भी रहेगा 20 नंबर का। अगला रहेगा शिक्षा मनोविज्ञान, ठीक है, इससे आपका 20 नंबर का। एक रहेगा बाल मनोविज्ञान, इसमें से आपका 20 नंबर का। ऐसे करके एक तो विद्यालय विषय आपका रहेगा, ठीक है, स्कूल सब्जेक्ट रहता है, वो टोटल आपको 120 नंबर का पड़ता है, जिसमें आपने मतलब ग्रेजुएशन किया है वही रहता है, 120 नंबर का रहता है। तो ये मिला करके टोटल 200 नंबर का हो जाएगा, ठीक है, टोटल मिला करके 200 नंबर का। अब देखिए एल वन और एल टू दोनों के लिए क्या है, 200 नंबर का है, दोनों का हमने सब्जेक्ट बता दिया, पीछे जाकर के आप देख सकते हैं। और पात्रता के लिए 5 सब्जेक्ट हैं। तो पात्रता का नंबर जुटेगा कि नहीं ये थोड़ा सा समझ लेते हैं। देखिए पात्रता का नंबर जुटेगा 20% तक, सुनने में आ रहा है कि 20% तक जुटेगा। जैसे कि मान लीजिए आपने पात्रता प्रमाण पत्र में 125 नंबर पाया है, ठीक है, तो इसका 20% कितना हो जाएगा, बीस पच्चीस सौ, पाँच पच्चीस, यानी कि पच्चीस नंबर आपका जुट जाएगा आपका थर्ड ग्रेड का पेपर होने के बाद जब मेरिट बनाया जाएगा तब। तो मेरिट के आधार पे चयन किया जाएगा लास्ट में। लास्ट में क्या होगा कि जब Reet 3rd Grade का आप पेपर दे देंगे तो मेरिट के आधार पे चयन किया जाएगा, उसमें ज़्यादा जिसका नंबर रहेगा ना उसका सिलेक्शन पहले किया जाएगा। तो यही पूरा का पूरा झोल है दोस्तों। रीट में आपका छियालीस हज़ार पाँच सौ के लिए आपका जुलाई में एग्जाम होने वाला है, तेईस और चौबीस जुलाई को, और उसमें पहले होगा आपका पात्रता परीक्षा। पात्रता परीक्षा में आपका केवल पात्र माना जाएगा, ठीक है, उसमें कोई निगेटिव मार्किंग नहीं रहेगी, साठ परसेंट पचपन परसेंट पे आपका रहेगा। और यहाँ पे उसके 150 नंबर पे अगर आप एग्ज़ाम में सफल हो जाते हैं, आपका 60 परसेंट आ जाता है, तो उसके बाद आपका जब थर्ड ग्रेड का पेपर होगा तो आप दीजिएगा, उसका भी सब्जेक्ट हमने बता दिया है और ये पूरा का पूरा हमने 2011-12 के आधार पे बताया है। चाहे तो नहीं समझ में आए तो वीडियो को पीछे करके देख सकते हैं। तो हम बात करें राजस्थान शिक्षक पात्रता परीक्षा आरटीईटी जो कि होने वाला है, दो पेपर होने वाला है क्योंकि नियम निकाल दिया गया है नया नया, और सेकेंड ग्रेड फर्स्ट ग्रेड में चांस कम है, उसमें नहीं होगा, बाकी समय तो पहले से ऑलरेडी चल रहा है। तो यहाँ पे चलिए, अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो अभी के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे नए वीडियो के साथ, तब तक इजाज़त दीजिए, जय हिंद।